कुरेश्वामी जी महराज, कहते हैं कि त्वामा मनंतिकवयह करुणामरताब्धे ज्ञानक क्रिया भजन अलभ्य अलभ्य अन्य यही ये भगवन बड़े बड़े कभी बड़े विद्वान ये कहते हैं कि आप ज्ञान कर्म और भक्ति इन तीन साधनों से मिलते हो ज्ञानक क्रिया भजन अलभ्य अन्य यही अन्य साधनों से आप नहीं मिलते हो तो मेरा प्रश्ण है आपसे क्या प्रश्ण है बोले एतेन केन वरदोत्तर को सलस्थाह हे वरद हे ठाकुर इन साधनों में से कोसल वासी अयोध्या वासियों ने कौन सा साधन किया था जिस साध आयोध्या की घास के सहित सब को आप वैकुंठ ले करके चलेगे। आयोध्या की घास ने कौन कर्म ज्यान अनुष्ठान किया था। वहां के ब्रक्षों ने कौन से ऐसे अनुष्ठान किये थे। तो संपुर्ण आयोध्यावासी को भगवान अपने साथ ले गए। लेकिन ऐसी स्थिती में भी पाँच लोग बच गए। कौन कौन नहीं गए बोले एक विभीषण जी नहीं गए। और एक हनुमान जी नहीं गए। और एक जामुंत जी नहीं गए। और एक दिवित नहीं गए। और एक मयंद नहीं गए। इन पाँच लोगों को भगवान स साथ नहीं गए इतनी बड़ी वाइकुंठ यात्रा भगवान की हो रही है जिस वाइकुंठ को प्राप्त करने के लिए बड़े योगी अमलात्मा महात्मा लोग साधन करते हैं और अयोध्या की घास तक को वाइकुंठ मिलने जा रहा है और ऐसे अवसर पर ये पांच लोग इन पांच लोगों को वाइकुंठ नहीं मिला ये वाइकुंठ महीं गए कारण क्या था पांचों के कारण अलग अलग थे बिभीषन जी को तो इसलिए भगवान लेकर के नहीं गए कि बिभीषन भी कामना के कारण बंधन में पड़ चुके थे कथा में मैंने निवेदन कि भीशन जी जब भगवान के पास आये थे उनके मन में कामना थी, कि है जैसे भगवान ने बाली को मार दिया, सुगरिव को राज्य दे दिया, उसी प्रकार रामण को मार देंगे, लंका का राज्य मुझे मिल उन्य हम शाओ, ये कामना लेकर के आये थे, और कच्छु प्रथम बासना रही बासना थी आते ही भगवान ने राज तिलग कर दिया और लंकेश बना दिया और भगवान ने कहा जाओ एक कल्प तक तुम राज्य भोगो जब तक तुम्हारा मन भर जाए तब तक राज्य भोगो करहु कल्प भरी राज तुम मम सुमरेव मनमाही पुनि मम धाम पाईयव जहां संत सब जाएं। फिर तब आप मेरे धाम चले आना। तो एक कल्प तक विभीषण जी को राज्य करने का वरदान भगवान ने दे दिया वो भी इसलिए दिया कि विभीषण जी की काम ना थी। तु अपनी इस कामना के कारण वो विएकुन्ट नहीं जा सके। आज भी लंका के राजा भीषण है। लेकिन वो लंका नहीं जो Langenश भारत के नक्से में नीचे दिखाई पड़ती। वो तो सिंघल-दीप है। उसका नाम सिंघल-दीप है। वास्तविक लंका जो यक्ष तो आज भी वहां के राजा विभीषण जी महराजी एक कल्प तक रहेंगे तो विभीषण जी तो इस कारण से नहीं जा पाए कियोंकि उनके अंदर राज्य करने की कामना थी कि हनुमान जी क्यों नहीं गए वह ले हनुमान जी के अंदर तो ऐसी कोई कामना नहीं थी लेकिन हनुमान जी ने कहा भगवान ने जब वैकुंठ की आत्रा की गोषना की कि अब हम सब लोग चलेंगे साकेत धाम चलना है हनमान जी को बुलाया और भगवान ने का हनमान अब यहां की लीला पूरी हो गई अब तो वैकुंठ चलना है हनमान जी ने का बहुत अच्छी बात है सुछें गाजिए हम hen की कथा की टाइमिंग क्या है तो बजे से की तीन बजे से कि चार बजे से कब होती हि ए भगवान ने का हन मान बाइकुंट मेरी कथा नहीं होती व में होता हूं कि आपकी कथा नहीं होती वहां तो भगवान श्री प्रभु राम की इन बातों को सुनकर हनुमान जी ने बिनम्रता पूरवक कहा प्रभु आज तक मैंने आपकी किसी आज्ञा का उलंगन नहीं किया लेकिन आप छमा करें मैं आपके साथ वैकुंट नहीं जाओ हम तो कथा सुनने वाले हैं कथा से इतना प्रेम हनुमान जी महाराज को इसलिए हनुमान चालीसा में पढ़ते हैं राम चरित सुन बेगो रसिया राम लखन सीता मन बसिया राम लखन सीता मन बसिया आप से तो बहुत प्रेम हैं अगाध प्रेम हैं मैं तो आपको भी चाहता हूं और आपकी कथा को भी चाहता हूं लेकिन वैकुंठ में आप मिलोगे लेकिन आपकी कथा नहीं मिलेगी और यहां मृत्य लोक में आपकी कथा भी मिलेगी और आप भी मिलोगे अनवान जी नहीं कहा आपकी कथा भी मिलेगी और आप भी मिलोगे क्यों बोले जहां आप रहते हो वहां आपकी कथा रहे ये कोई जरूरी नहीं लेकिन आपकी कथा जहां रहती है वहां आप जरूर रहते हो इसलिए जहां कथा रहेगी वाम रहे भगवान की जहां कथा होती भगवान वही निवास करती स्वयम भगवान केते नाहम बसामी वईकुंठे योगी नाम हरते नचा मद भक्ताह यत्र गायंती तत्र तिश्ठामी नारद ये नारद मेरे भक्त जहां मेरा गुणगान करते में वही निवास करता और भागवत के महात्मे में तो आपने सुनाई था कि जब ज्यान वैराग्य भक्ती सब मिल करके कीर्टन करने लगे उस अलोकिक कीर्टन को देख करके भगवान प्रगट हुए और भगवान ने कहा वरदान मांगो तो उन भक्तों ने यही वरदान मांगा की है प्रभो जहां कही आपके भक्त आपका गुर्णगान करें आपकी कथा हो भागवत की कथा हो रामाएड कथा हो राम कथा हो Channel कelesdenant ऐसे आउसर पर जैसे आज आप ने करपा की है उसी प्रकार उन भगतों पर भी आप सदा ऐसे ही करपा करते रहे यही वर्दान भागा उन भक्तों, तो भगवान की जहां कथा होती, वहां भगवान रहती, तो हनुमान जी ने गा प्रभो, मैं तो यहीं रहूंगा और आपकी कथा श्रमण करूंगा, और जब इस प्रतवी पर एक व्यक्ती, जब तक एक व्यक्ती भी आपकी कथा सुनाने वाला इस प्रतवी पर रहेगा, तब तक मैं इस प्रतवी पर रहूंगा, कथा सुनने के लिए, जहां वो कथा सुनाएगा, मैं वही जाकर के सुनूँगा, यहां तो लोग कथा अस्तल में नहीं पहुछ पाते करते हैं, मोबाइल से ही सुन लेंगे, लेकिन हनुमान जी महराज बोले एक साथ एक लाख नहीं एक करोड जगहों पर राम जी की कथा हो रही हो तो हनुमान जी उतने रूप धारन करके उन उन जगहों पर जा करके कथा शमुन करो चाथ बुद्बाद यत्र यत्र रगुनाथ कीर्तनम तत्र तत्र कृतमस्तकांजलिम इसका अर्थ यही है कि एक लाख एक करोड जगां पर भी अगर राम कथा हो रही है वगवान की कथा तो हनुमान जी साब कथाओं में पहुँच जाते हैं किसी ने किसी रूप में और जाकर के कथा शुमर करते हैं तत्र तत्र कृतमस्तकांजलिम वाष्पभारी परिपूर्न लोचनम मारुतिम नमतराच्छ सांतका तो हनुमान जी तो इसलिए रुग गए कि हमको कथा सुननी है और जब तक कथा होगी तब तक हनुमान जी यही रहेंगे और हनुमान जी को बगवान ने काम सौंप दिया ठीक है अगर तुम बैकुंट नहीं चल रहे हो ते काम करो जो मेरी कथा सुनते रहना और प्रधिवी पर रहो जो मेरा नाम ले जो भजन करे जो मेरी कथा सुने उसकी रक्षा करते रहना उसके उपर कृपा करते रहना इसलिए हनुमान जी महाराज की कृपा सदै वो भक्तों पर रहती जो भगवान की भक्ती कर रहा है जो कथा कर रहा है कथा श्रमन कर रहा है हनुमान जी महाराज का वरद हस्त है उसके उपर उसका बालबाका नहीं हो सकता हनुमान जी जैसे जिसके सहायक हों, बचरंग बली जिसके सहायक हों, क्या चिंता करना तो हनुमान जी तो इसलिए रुख गए और जामुंत जी क्यों रुख गए जामुंत जी को इसलिए रुखना पड़ा कि इनों ने भी एक कामना कर ली क्या कामना की जब युद्ध समाप्त हुआ राम रामन युद्ध रामन का बध हो गया सभी बानर बैठे थे दरबार लगा था तो भगवान ने उन बानरों से पूछा भाई तुम बताओ इस युद्ध में तुम्हारा क्या पराक्रम था सभ बानर अपने अपने पराक्रम का वर्णन करने लगे किसी ने कहा उस राक्षस को तो हमने ऐसे मारा उसने कहा उसको हमने ऐसे पटक करके मारा सब अपनी बातें कह रहे थे भगवान सुन सुन करके आनंदित हो रहे थे उन बानरों की बारता को, क्रम चलता रहा जब जामोंत जी के पास क्रम पहुचा तो जामोंत जी से भगवान ने पूछा, जामोंत जी आपने अपना कोई संस्मरण नहीं सुनाया, जामोंत जी हसने लगे जामोंत जी ने का भी यह जामन्त जीने का महराज इतने बड़े युद्ध में कोई वीर ऐसा था ही नहीं जो मेरे समकक्ष हो, जिससे मैं युद्ध कर सकू, किससे मैं युद्ध करता है, एक रामण था, रामण अगर मुझसे युद्ध करता है, तो मैं करता है, और रामण आपका शत्रू, रामण के बध का यश, रामण के बध का यश आपको मिलना था, इसलिए मैंने रामण से य दुनिया में कोई नहीं, जय जय महाभीर महाधीर धहुरे, तो आप ही मुझसे युद्ध करो, दो दो हाथ हमारा आपका हो जाए, तो मैं अपनी कला आपको दिखाओं कि मेरे अंदर कितनी ताकत है और मैं कैसे युद्ध कर सकता हूँ, भगवान श्री राम ने कहा, जामुं आप ब्रद्ध हैं, और जामुंत जी त्रेता युग में बूढ़े थे, जामुंत मंत्री आती बूढ़ा, तो भगवान ने कहा ऐसे ब्रद्ध व्यक्ति से मैं युद्ध करूं, ये महामारे मर्यादा के विपरीत है, लेकिन आपकी इस कामना को मैं पूर्ण करूंगा, द आई गई हो गई, गतम तु गतमे वही, लेकिन इस कामना के कारणे ही जामुंत जी महराज को त्रेता युग से लेकर के द्वापर युग तक इस धरा मंडल पर रहना पड़ा, किसी भी प्रकार की सांसारिक कामनाएं जीव को बंधन में डाल देते हैं, इसलिए गीता में बार बार भगवान केते हैं, कामनाओं का त्याग ही वास्तविक भक्ती है, वास्तविक सरणागती है, वास्तविक समर्पन है, वास्तविक ज्यान है, जो भी कहलो, आप कहलो ज्यान से मुक्ती मिलती है, तो ज्यान क्या है, बोले सारी कामनाएं समाप्त हो जाएं, यही तो ज्ञान है सरनागती क्या है समस्त कामनाओं को छोड़ करके अनन्य भाव से अन्या भिलाशिता सुन्यम ज्ञान करमाध्यना बृतम पूर्ण रूप से भगवान के चरणों में समर्पन हो जाए तो ये कामनाएं ही जीव को बंधन में डाल देती है और गीता में तो भगवान किद का भी उसे घ्न नहीं हो पाता और ये कामनाओं जीव को बंधन में डाल दे और जन्म-जन्म के बंधन अएसे होते रहते एक कामना से एक बंधन उस कामना की पूर्ती हुई तब तक दूसरी कामना पैदा हुई उसके कारण बंधन ये बंधन पर बंधन अना अधिकाल से यही तो चल रहा है जामुंत जी की छोटी सी कामना ने उनको एक युग तक इस प्रतवी पर रहने के लिए मजबूर कर दिया मालग और दिविद और मयंद जो थे वो भी बैकुंठ नहीं गए राम जी के साथ दिविद भी द्वापर योग तक था द्वापर में द्विद को बलराम जी ने मारा है और मयंद भी द्वापर योग तक थे उसके बाद भगवत धाम गए तो दिविद और मैंद को इसलिए भगवत धाम की प्राप्ती नहीं हुई कि दिविद के विशे में वर्डन है कि वो दिविद नाम का बानर राम जी का सेना पती था दिन भर युद्ध करता था राम जी के दल में रहता था रात में राम जी के दल से निकल करके रावण के दल में चला जाता थलंका में और रात में जाकर के वहां घूमे खाय पिये आनंद मोज मस्ती करता था और फिर वहां से सुबह सुबह फिर चला वे ये बात राम जी को पता चल गए, ये तो बड़ा बदमाश है, रात में उधर जाता, उस पार्टी में मिल जाता, इस कारण से भगवान ने दिविद का त्याग कर दिया, छोड़ दिया, बले जाओ, ये जिसकी बुद्धी इस प्रकार की हो, ऐसे व्यक्ति को अपने पास भगवान से बिमुख होकर के इधर उधर घूमने लगा, और भगवत बिमुखता के कारण धीरे धीरे उसके अंदर अज्ञान, लोब, मोह, काम, ये सब कुछ बढ़ता गया, और द्वापर युग तक वो दिविद बानर था, द्वापर युग में बलराम जी ने जब दि किया, तब दिविद को भगवत प्राप्ती हुई, भगवत लोग की प्राप्ती हुए, तो ये सब कामनाएं ही जीव को बंधन में डाल देती है, इसलिए कामनाएं तो होनी ही नहीं चाहिए। श्री राम सुकदाश जी महराज, जिनके गरंथा आपने पढ़े होंगे, श्रीमत भगवत गीता के उपर उनकी बड़ी व्याख्या है, पोज्य महराज श्री अपने प्रवजन में कहा करते थे, कि कोई काम हम करेंगे भविश्व में इसके लिए भी कहना नहीं चाहिए। हुआ खेते थे, यह ऐसा कहा करो कि प्रयास करेंगे, प्रयास करेंगे, हम ऐसा करेंगे यह भी नहीं कहना चाहिए, क्यों बहुते ओकामना बन जाएगी और नहीं कर पाए, पिर वही बंदन का कारण। उकेते थे का ये बोलो की प्रयास करेंगे, भोसिस करेंगे, देखते हैं क्योंकि कामनाई ही जीव को बंधन में डालती हैं उसी कामना के कारण जामुन्त जी महराज आज तक रहे भगवान ने कहा आज आपकी कामना पूर्ण हो गई जामुन्त जी बड़े प्रसन हुए भगवान के चरणों में प्रणाम किया भगवान ने कहा जामुन्त जी हम तो यहां आये हैं इस मनी के लिए, इस मनी के चोरी का आरोप मेरे उपर लगा है इसी मनी के लिए मैं आया हूँ तो जामुळ जी ने गहा प्रभो ये मनी तो आपको हम दे देंगे लेकिन हमारी एक शर्ट है जामुळ जी ने गहा प्रभो मेरी एक कन्या है जिसका नाम जांबवती है अर अब मैं भी बृद्ध हो चुका हूँ इस बुढ़ापे में अपनी कन्या के लिए बर ढूणने कहां जाऊं और बर ढूणने अगर जाऊं भी तो आप से सुन्दर बर कोई मिलेगा नहीं और आप मेरे द्वार पर चल करके आये हो बर तो कन्या के द्वार पर चल करके ही आता है और आप आये हो तो मेरी प्रार्थना स्विकार करो मेरी कन्या जामबवती का आप पानिक ग्रहन कर लो ये मनी मैं आपको दहेज में दे देता हूँ दे दूँगा मैं मनी भगवान ने का ठीक है कोई बात नहीं ये भगवान श्री कृष्ण का दरबार इस मामले में बहुत उदार है कोई भी आओ कोई रोक टोक नहीं तो हमारे राम जी थोड़ा इस मामले में बड़े मर्यादित है सुरपनखा आई तो ना कई कान काट लिया हमारे लेकिन कृष्ण भगवान बले कहते है कोई भी आओ चाहे लंगडी आओ लूली आओ बंदर की बेटी आओ चाहे भालू की बेटी आओ कोई दिक्कत नहीं आओ कृष्ण भगवान के धरबार में किसी के लिए रोक नहीं और यह भगवान का बडा कट अनुभव भी रहा कट अनुभव यह था कि भगवान ने विचार किया कि देखो रामावतार में मैंने एक इस्तरी का तिरसकार किया किसका बुले europeं खा बड़े भाव से विचारी आई थी, उसके भाव का अगर वर्णन करो तो उसका भाव तो बहुत ही पवित्र था, इसमें कोई दोर आए नहीं, कोई व्यक्ति भगवान को देखकर, उनके स्वरूप संदर्य को देखकर मोहित हो जाए और उनसे उसको प्रेम हो जाए तो यह तो बहुत अच्छी बात है, इसमें कराबी किया, गोपियों ने भी तो यही प्रेम किया, अगर भगवान के संदर्य को देखकर के सूर्पनखा पागल हो गई, और वो कहती है, कि तोसम पुरुसन मोसम नारी, यह संजोग विधिरचा विचारी, तो उस विचारी की इस बात में दम है, वो कहती ठीक बा और आज भी उस सूर्पनखा के भाव को लोग रोज अस्मर्ण करते मारा, रामरक्षा स्तोत्र में जब पाठ करते हैं, तो सूर्पनखा ने अपने भाई खरदूशन से जो कहा था, भगवान के संदर्य का वर्णन करते हुए, उन्ही इस लोकों को रामरक्षा स्तोत्र में सूर्पनखा जब खरदूशन के पास पहुची तो यही कहा कि जिसने मेरा नाक कान काटा वो बड़े सुंदर हैं, तरुणव बड़े जवान हैं, सुकुमार वो बड़े सुकुमार हैं, और नाक कटने के बाद भी भगवान के संदर्य माधुर्य को भूल नहीं पा रही थ ब्रमर गीत में, ब्रमर गीत में गोपियों ने जब उद्धव जी को बहुत खरी खोटी सुनाई, कि अरे कृष्ण तो बड़ा चलिया है, कप्टी है, धोखे बाज है, ऐसे काले व्यक्ती से प्रीति करके हमने बहुत दुख उठाया, यह सब गोपियों ने कहा, तो उस प जिस क्रिष्ण की तुम प्रसन्धा कर रहे हो, तुमने उसको पढ़ा है, तुम पढ़वा पंडित हो और हमने उसे जाना है, तुमने थेवरी पढ़िए, हमने प्रैटिकल किया है, हम जानते हैं क्रिष्ण क्या है गोपियां कहती है अरे उद्धो तुम कृष्ण को इस जन्म से जानते हो मैं उसको कई जन्मों से जानती है गोपियों ने कहा कि कहो तुमें दो चार जन्म की कथा बताऊं उद्धो जी तो सुनने लगे गोपियों ने कहा ये पिछले बार राम जी के रूप में प्रगठ हुआ था बताओ थोड़ी सी दया नहीं इसके अंदर छिप करके ब्याध के समान बाली को मार दिया यह कोई धर्म था गोपियां कहती है और तो और आहा वो विचारी सूर्पन खा बड़ी स्रद्धा से समर्ण किया माराज गोपियों ने वो विचारी कितने प्रेम से आई आत्म समर्पन करने आई और इन निर्दय को दया नहीं आई उसका नाक कान काट लिया इस्त्री एकरत बिरूपाम उस इस्त्री को बिरूप बना दिया कुरूपा बना दिया इन वाक्कियों के द्वारा गोपांगनाओं ने सुरपनका का बड़ी ही स्रद्धा से समर्ण किया एक हमारे बड़े ही आदर्श आचारे थे महापुरुष जिनके मुक से मैंने सुना है कि वो तो इस प्रसंग में बोलते थे महाराज जब गोपियों ने उद्धव जी को ये बात सुनाई और ये प्रसंग जब आया कि रामावतार में इस्त्री को बिरूप कर दिया तो सभी गोपांगनाओं ने बड़े भाव से सुरपनका को स्मर्ण किया और सुरपनका का नाक कान काट लिया उसका परिणाम ये हुआ सीता हरन हुआ लक्षमर जी को सकती लगी राम जी को रोना पड़ा जंगल जंगल भटकना पड़ा तो राम जी ने विचार किया इस आवतार में तो मैंने इस्त्री का निरादर कर दिया लेकिन अब ऐसी गलती मैं कभी नहीं करूंगा अगले अवतार में कोई आजाओ सबको स्विकार करूंगा क्योंकि इसका दुस्परिणाम में भोग चुका हूं राम अवतार में इसलिए कृष्णा अवतार में भगवान किसी इस तरीका तिरसकार नहीं करें कुप्जा आई विचारी तीन जगह से टेड़ी थी कूपड निकला था उसको भी स्विकार ये भी आई महराज जामुंत जी ने कन्यादान कर दिया जामबवती का मणी भी दे दिये अब जामुंत जी की बेटी को लेकर के चले भगवान द्वारिका के लिए अब ऐसे तो जामुंत जी महराज देवत उल्य है उनका सरीर केवल रीच के समान है वाकी संसकार मनुष्यों से भी उत्तम है वो वस्त्र धारण करते हैं यग्यो पवीत धारण करते हैं त्रकाल संध्या करते हैं समस्कृत भाषा में मानवी भाषा में वारता करते हैं ग्रीव अंगद, ये सब बानर जो हैं, ये बानर ऐसे बानर नहीं, जो बानर आज घूमते हैं, ये बानर केवल बानर की आकरती इनकी है, ये देवता हैं, वस्त्रधारन करते हैं, जन्मजात इनके अंदर दिब्य सिध्धियां होती हैं, चमतकार होते हैं, ये अलग एक विल रूपों में अवतार लिया था वो कोई ऐसे वैसे बंदर भालू नहीं थे तो जामुंत जी माराज की जो बेटी वो दिव्यदेवी की समान थी ऐसा नहीं था कि वो भालू की आकरती में थी लेकिन भक्तों के बड़े भाव होते हैं एक भक्त कहते थे कि भालू की बेटी तो भालू ही होती है तो जामोंति जो थी वो जामबवती जी भालू के ही समान थी जा भगवान ले करके तो चले लेकिन फिर सोचने लगी अब द्वारिका पुरी ले करके जाएंगे लोग क्या कहेंगे कहां से जंगली भालू पकड़ करके ले आए भालू की बेटी तो भगवान ने कहा जामभवती से अपना पीतामबर दिया कहा लो इसको ओढ़ लो और मैं जो कहता हूँ वैसे वैसे करना जामभवती जी को लेकर के जब द्वारिका आये तो भगवान ने कहा अर्ध रात्त्री में हम लोग महल में चलेंगे और जैसे ही महल में घुसेंगे दाहिने हाथ एक कक्ष है महल में प्रवेश करते ही दाहिने हाथ पर एक कक्ष है आप उस कक्ष में चली जाना और भीतर से जा करके कक्ष को बद्द कर लेना कोई कितना भी कहे तो दरवाजा मत खोलना जब मैं कहूंगा तब खोलना जांबवती ने का ठीक अब जांबवती को अपना पीतांबर उढ़ा करके भगवान लेकर के आए जब द्वारिका में प्रवेश किया रात्री के बारह बजे सब लोग तो सो गए थी रुक्मिनी जी क तो पहले ही सिखा रखा था कि भीतर जाते ही बगलवाले कक्ष में चली जाना और बंद कर लेना अब वो पीतांबर उढ़े हुए थी और फट से भीतर गई और कक्ष को बंद किया रुक्मिनी जी ने हलका सा देखा कोई आया है साथ में और इधर कक्ष में गया वो भी पी कि दाम बरवड़ उसका गोंगट दिक रहा था कोई महिला जैसी दिख रही था दोड़ी दोड़ी रुक्मिनी ने है